तो आज हम लोग जा रहे हैं तेंचा फॉल घूमने और मौसम बहुत अच्छा हो रहा था थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही थी सुबह से ही तो हमने प्लान किये कि हम लोग कहीं घूम कर आते हैं तो मेरे देवर, देवरानी, ननन्द, हम सब लोग मेरे हस्बें हम लोग सब गूमने के लिए निकल गए मौसम इतना प्यारा हो रहा था आप देख सकते हरियाली हो रही है एक दम और अच्छा लग रहा है बारिश के टाइम में जब मौसम अच्छा होता तो कहीं ना गए घूमने जरू जाना चाहिए नहीं तो आप मिस कर दोगे फिर हम लोग जा रह लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम पता ही क्या हुआ निकले तो हम दिंचा फॉल के लिए थे बट पूरा रास्ता कीचर से भरावा था हमने एक बार तो हमने आगे हम लोग चले गए बट एक बार आगे जब हम गए तो उसके भी आगे एक ट्रक खड़ा हुआ था और रास कुछ खाया क्योंकि भूग लग रही थी तो हम लोग सब बस वहीं अंदर जा रहे थे और कुछ ओर करेंगे कुछ ना कुछ खाएंगे तो सब अपना-पना ओर कर रहे थे किसी ने उत्पम किया था मैंने उत्पम किया था और सब ने अपना-पना अलग-अलग ओर किया था किसी ने रूल किया था, किसी ने पावभाजी पस मेरे हजबन को थाली खानी थी तो उनने थाली ओर्डर करी थी और फिर हम आगे खा पीके निकल गए तो फिर रास्ते में फिर हम लोग कहां गए हम गए पातल पानी क्योंकि वहाँ पे तो बीच में जाही नहीं पाए तो ये प्रॉब्लम है लेकिन अगर आप लोग भी तिंचा फॉल काप ट्राइ कर रहे हैं इन दौर में जाने के लिए तो आप मत जाईएगा क्योंकि रास्ता खराब है बारिश में और भी जादा कराब है तो आपको रिटन ही आना पड़ेगा और सेकेंड फिर हम लोग गए पातल पानी तो वहाँ पर अच्छा था वहाँ पर हम लोग पहुच गए हमने सोच आप निकले हैं तो कही ना कही तो जाना ही चाहिए ऐसे फिर आजाएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा फिर हम लोग आगे निकल गए और यहाँ पे भी अच्छा लग रहा था पातल बानी में जो वाटरफॉल है वही देखने के लिए लोग आते हैं हर जग़ से और अच्छा लगता है वहाँ पे वीव बहुत अच्छा है वही तिंचा फॉल में भी यह वाटर फॉल ही है अगर आपको देखना हो तो बस वही आप देखने के लिए जा सकते हैं तो बस हमने कार पार्क की और उसके बाद हम लोग देखने चले गए आप देख रहे हैं बंदर वहाँ पर इतने सारे बंदर है कि मैं क्या बता हो बहुत सारे और उनको देखने में मजा भी आती है तो बस ऐसी वीव था वहाँ पर और बस मैं तो बंदरों की भी वीडियो बना रही थी और अच्छा लग रहा था काफी इस तरीकी का वीव है पर कभी भी आप ध्यान रखिएगा कभी भी वाटर फॉल देखने जाए कहीं भी पानी की जग जाए तो उसके पास में बिलकुल भी नहीं जाए ऐसी रिस्क आपको बिलकुल भी नहीं लेनी है बस फिर हमने बुटे खाए और वहां से हम लोग निकल गए फिर उसके बाद में हम शाम को चाई पीने चले गए और यहां पर एवले है यहां पर चाई एवले एक दुकान है उनकी कई सारी ब्रांचे से यहां पर चाई बहुत अच्छी मिलती है तो यह था मेरा चोटा सा ब्लोग आप लोगों कैसा लगा प्लीज कमेंट में बताएगा बाई